उनमें जीवन का रस नहीं है, यानी जीवन ही नहीं है, जीवन की तीव्रता नहीं है। तो रास यानी जीवन का रस, शरीर का नहीं, बल्कि जीवन का। क्योंकि शरीर के रस कम ज़्यादा होते रहते हैं, वो समय समय पर बदलते रहते हैं। पर वो बात कर रहे हैं जीवन के रस की। तो पूर्णिमा की रात के नृत्य को रास कहते थे, क्योंकि वो जीवन के रस से भरा हुआ होता था।
This is not a hormonal party in the night.
वो रात की हार्मोनल पार्टी नहीं होती थी, न तो वो शराबियों की पार्टी थी, वो कामुक लोगों की पार्टी नहीं थी, ये उनकी पार्टी होती थी जो जीवन के आनंद से भरपूर थे। तो उसे रास कहा जाता था। ये रास मशहूर हो गया। जिन्होंने उनमें हिस्सा लिया या देखा, उनकी वजह से रास की बातें फैलने लगी। शिव ने जो हिमालय क्षेत्र में रहते थे, इसके बारे में सुना कि यमुना के तटों पर कुछ अद्भुत हो रहा है, तो वो देखना चाहते थे, क्योंकि वो रास करने वालों में से नहीं है, वो तांडव करते हैं। आँखें बंद हों तो उन्हें आसपास का कुछ पता ही नहीं होता। वो नाचते हैं तो उनके आसपास कोई नहीं होता, ना आदमी ना औरत। वो वहाँ हो ही नहीं सकते, वो ऐसा नाचते हैं। तो जब उन्होंने इस नए नृत्य के बारे में सुना जहाँ रस बह रहा है, तो वो देखना चाहते थे। वो यमुना के तट पर पहुँचे और वो नदी पार करना चाहते थे। एक नाविक ने जो वहीं मौजूद था, उसने देखा, क्योंकि शिव एक पुरुष हैं। शायद शायद नहीं, शिव ही धरती के सबसे फिट देव हैं। हाँ? योग विद्या में, योग संस्कृति में कहते हैं कि वो नौ फीट लंबे थे। इसकी वजह यह है कि जब वे नीचे दक्षिण की ओर आए, दक्षिण भारत में, तो कहते हैं कि वो एक औसत औरत से दो गुने लंबे थे। तो आमतौर पर उस समय दक्षिण भारत में औरतों का कद साढ़े चार से पाँच फुट के बीच था। तो यह माना जाता है कि वो साढ़े आठ से नौ फुट के बीच थे। तो वे एक पुरुष हैं, पूरे पुरुष, परम पुरुष। तो नाविक उन्हें देखकर बोला, आप बहुत ज़्यादा ही पुरुष हैं, आप रास में ऐसे नहीं जा सकते। वहाँ बस एक ही पुरुष है, सिर्फ़ एक, वहाँ कृष्ण ही पुरुष हैं। इस तरह का आदमी वहाँ नहीं जा सकता। शिव बोले, तो अब मैं क्या करूँ? वो बोला, कम से कम औरतों के कपड़े पहनकर जाइए।
वो बोले, क्या मैं औरतों के कपड़े पहनकर जाऊँ? वो बोला, वरना आप रास में नहीं जा सकते। तब वो बोले, अब मुझे औरतों के कपड़े कहाँ मिलेंगे? तब वो नाविक बोला, मैं अपनी पत्नी से कहता हूँ, वो आपको अपने कपड़े दे देगी, आप उन्हें पहने और जाएँ। रास में सही तरीके से हिस्सा लीजिए, एक स्त्री गुण की तरह, न कि पुरुष गुण की तरह। तो शिव ने नाविक की पत्नी के कपड़े उधार लेने का फैसला किया, जो उसने पहने हुए थे। मेरा मतलब वो एक गरीब परिवार था। शिव ने देखा कि ये दूसरे जोड़ी कपड़े भी नहीं हैं।